Hello friends, welcome to Educational Mandir. Friends, आज की वीडियो में हम RPSC first grade exam 2016 का हिस्ट्री का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किरकी की लड़ाई निम्नलिखित में से किस युद्ध के दौरान लड़ी गई थी? तो किरकी की लड़ाई जो है वह तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के दौरान लड़ी गई थी। अंतरिम सरकार के दौरान भारत सरकार का संवैधानिक सलाहकार कौन था? भारत सरकार का संवैधानिक सलाहकार बी एन राव थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिस्र का अबू सिंबल मंदिर समर्पित है। तो मिस्र का अबू सिंबल मंदिर जो है यह सूर्य देवता को समर्पित है। प्यूनिक युद्ध लड़े गए थे। तो प्यूनिक युद्ध रोम और कार्थेज के बीच जो है वह लड़े गए थे। ये कुल तीन युद्ध थे। नेक्स्ट है, चीन के निम्नलिखित में से कौन से शासक ने महान दीवार का निर्माण कराया था? तो चीन की जो महान दीवार है उसका निर्माण सिन हुआंग टी ने करवाया था। बाइबिल में नूह की कथा संबंधित है। नूह की कथा जो है वह संबंधित है जल प्लावन से, जिसमें समूची पृथ्वी जल निमग्न हो गई थी। नेक्स्ट है, पहला रोमन सम्राट जिसने ईसाई धर्म अंगीकार किया। तो ईसाई धर्म अंगीकार करने वाला पहला रोमन सम्राट था कॉन्स्टेंटिन महान। एम्फोरा क्या है? एम्फोरा प्राचीन रोम में तरल पदार्थों के संग्रहण हेतु एक विशिष्ट प्रकार का मृदभांड होता था। ऑप्शन थ्री। उमय्यद खलीफाओं की राजधानी थी। उमय्यद खलीफाओं की राजधानी दमिश्क थी। नेक्स्ट है, कुरान में सूरा की संख्या है। तो कुरान में सूरा की जो संख्या है वह है एक सौ चौदह। थर्मोपल्ली की लड़ाई किस किस के बीच लड़ी गई थी? थर्मोपल्ली की लड़ाई यूनान के नगर राज्य व फारस के मध्य लड़ी गई थी। अशोक स्तंभों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन वन, ये स्तंभ चुनार के बलुआ पत्थरों से निर्मित हैं। तो यह जो कथन है वह सही है। स्तंभों का यष्टि भाग सजावट विहीन किंतु पॉलिशदार है, यह कथन भी सही है। यष्टि के शीर्ष भाग में एक पाषाण को अधोमुखी कमल के रूप में उकेरा गया है। अधोमुखी कमल के ऊपर एक चौकी है जिस पर मनुष्य अथवा पशु की मूर्ति दर्शाई गई है। तो यह कथन जो है वह सही नहीं है। तो इस तरह से जो सही कथन है ऑप्शन वन, टू और थ्री, ऑप्शन टू। नेक्स्ट है, कौटिल्य ने अहितक शब्द का प्रयोग किस संदर्भ में किया है? तो अहितक का जो प्रयोग है वह कौटिल्य ने दास के लिए किया है। मौर्य काल में उदक बाग था। तो उदक जो है यह एक सिंचाई कर था।
नेक्स्ट है, शासक जिसे एक अभिलेखीय साक्ष्य में शक यवन पहलव निषूदन के रूप में महिमा मंडित किया गया है वह है, वह शासक है गौतमी पुत्र सातकर्णी। निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह पश्चिमी घाट पर स्थित नहीं था? कोरकई जो है वह पश्चिमी घाट पर स्थित नहीं था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध स्मारक धरनीकोट का महाचैत्य भी कहलाता है? तो वह स्मारक है अमरावती स्तूप। मौर्योत्तर काल आर्थिक विकास व समृद्धि का काल था। निम्नलिखित में से किस समकालीन स्रोत में लगभग 75 व्यवसायों का उल्लेख हुआ है? तो यह उल्लेख हुआ है मिलिंद पन्हों में। नेक्स्ट है, मथुरा कला के बारे में अधोलिखित कथनों को पढ़िए। ऑप्शन वन, यह देश में ही विकसित कला थी, यह सही कथन है। मथुरा कला में स्थानीय लाल बलुआ पत्थर का प्रयोग किया गया था, यह कथन भी सही है। इस कला पद्धति में बुद्ध को मुंडित सिर एवं अनावृत दाएँ कंधे के साथ दिखाया गया है, यह भी सत्य कथन है। मथुरा के निकट माट गांव से मिली शक शासकों की मूर्तियां भी मथुरा कला का उत्कृष्ट नमूना है, यह कथन जो है वह सत्य नहीं है। ऑप्शन वन, टू और थ्री जो है वह सही है, तो ऑप्शन टू। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस शासक के साथ समुद्रगुप्त ने ग्रहण मोक्षानुग्रह की नीति का अनुसरण किया था? ग्रहण मोक्षानुग्रह की नीति का अनुसरण जो है वह किया था उग्रसेन के साथ। नेक्स्ट है, सुमेलित कीजिए। क्लासिकल लेखक दिए गए हैं वह उनकी रचना दी गई है। भास की जो रचना है वह है मध्यम व्यायोग, भट्टी की रावणवध, भामह काव्यालंकार और भारवी की है किरातार्जुनीयम। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वह है ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, आर्यभट्ट के विषय में दिए गए निम्नलिखित कथनों के बारे में विचार कीजिए। ऑप्शन वन, वह पहला खगोल शास्त्री था जिसने ग्रहण की वैज्ञानिक व्याख्या दी, सही कथन है। पृथ्वी अपनी दूरी पर घूमती है, यह खोजने वाला भी वह पहला था, यह भी सत्य कथन है। उसने एक वर्ष की अवधि का अत्यंत ही सटीक आकलन दिया, उसने पाई का भी बहुत सही मान दिया। तो सभी कथन जो है वह सही है, ऑप्शन फोर। संगम काल में अरसर किन्हें कहते थे? तो संगम काल में जो है वह अरसर कहते थे शासक वर्ग को। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? राजपूत वंश व उनका भूभाग दिया गया है, तो इनमें जो सही सुमेलित नहीं है वह हमें देखना है। चंदेल, बघेलखंड, यही जो है वह सही सुमेलित नहीं है। परमार, मालवा, कलचूरी, त्रिपुरी और सोलंकी, गुजरात, ये सभी सही सुमेलित हैं। नेक्स्ट है, भारतीय विद्वान जिन्होंने तिब्बत में बौद्ध धर्म के प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, तो वह विद्वान है पद्मसंभव, संघरक्षित और दीपांकर, ऑप्शन वन। नेक्स्ट है, प्राचीन भारतीय साहित्य में किस भूभाग को यवद्वीप कहा गया है? तो प्राचीन भारतीय साहित्य में जो है वह यवद्वीप कहा गया है जावा को। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? अकबर द्वारा उठाए गए कदम व उनका क्रियान्वयन का वर्ष दिया गया है। तो यह जो क्वेश्चन है वह आरपीएससी के द्वारा डिलीट कर दिया गया था। नेक्स्ट है, मुगल प्रशासन में मीर बहरी किसे कहते थे? तो मीर ए बहर जो है वह कहते थे शाही जहाजों के प्रभारी को। मध्यकालीन भारत में पाई काश्त किन्हें कहा जाता था? तो पाही काश्त जो है ऐसे कृषक थे जो कि जिनके पास भूमि नहीं थी, अर्थात उत्तरी भारत में भूमिहीन किसान को कहा जाता था। नेक्स्ट है, मुगल काल में मन ए अकबरी क्या थी? तो मन ए अकबरी जो है वह वजन को मापने की एक इकाई थी। नेक्स्ट है, मुगल कालीन संस्कृत ग्रंथ जानकी परिणय का लेखक था। जानकी परिणय का लेखक था चक्र कवि। निम्नलिखित में से कौन सा चित्रकार अकबर के दरबार से संबंधित नहीं था? तो अकबर के दरबार से संबंधित जो चित्रकार थे वे थे बसावन, मुकुंद और सैयद अली। बिशन दास जो है वह संबंधित नहीं था। Option one. नेक्स्ट है, ताजमहल पर कुरान की आयतें लिखने वाला सुलेखक था। वह लेखक था अब्दुल अब्दुल हक अमानत खान सिराजी। रंगपुर के कृषक विद्रोह का नेतृत्व किया था। रंगपुर के कृषक विद्रोह का नेतृत्व धीरज नारायण ने किया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से युग्म सुमेलित हैं? इसमें नागरिक विद्रोह दिए गए हैं व उनके नेतृत्वकर्ता। तो पैका जगबंधु ये सही सुमेलित है। रामोसी राम सिंह यह जो है वह सही सुमेलित नहीं है। किट्टूर चेन्नम्मा यह सही सुमेलित है और फराइजी दूदू मियाँ यह भी सही सुमेलित है। तो ऑप्शन वन, थ्री और फोर जो है वह सही सुमेलित है। Option two. नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह पर लिखी पुस्तकें व उनके लेखक दिए गए हैं। 1857 एस एन सेन की पुस्तक थी, ये सही है। The Indian war of independence 1857 V D Savarkar. Indian mutiny of 1857 G B Molson. The sepoy mutiny and the revolt of 1857 J W Cage, यह जो है वह सही सुमेलित नहीं है। Option four. नेक्स्ट है, रुहेलखंड में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था। तो रुहेलखंड में जो है वह खान बहादुर खान ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था।
गोपाल हरि देशमुख के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन वन, उन्हें लोकहितवादी के नाम से जाना जाता था, सत्य कथन है। सामाजिक चेतना का प्रसार करने हेतु उन्होंने धारावाहिक रूप में समाचार पत्र में शतपत्रेण या सौ पत्र छपवाए, यह भी सही है। इन्होंने अहमदाबाद में न्यायाधीश के रूप में भी कार्य किया, यह भी सही है। इन्होंने एक मासिक पत्रिका निबंधमाला आरंभ की, यह जो है वह सही नहीं है। ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, पहला अखबार जो बम्बई से प्रकाशित किया गया था तो वह था बॉम्बे हेराल्ड। सूची एक कांग्रेस के अधिवेशनों को इंगित करती है और सूची दो उनके अध्यक्षों को, दोनों को सही सुमेलित कीजिए। तो इनका जो सही मैच है वह कुछ इस तरह से होगा। 1911 कलकत्ता अधिवेशन की जो अध्यक्षता है वह की थी बिशन नारायण धर ने। 1912 पटना की आर एन मुधोलकर ने। 1913 कराची की जो अध्यक्षता है वह की थी सैयद मोहम्मद बहादुर ने और 1914 मद्रास की भूपेंद्र नाथ बोस ने। इस तरह से ऑप्शन वन जो है वह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे प्रथम लाहौर षड्यंत्र केस में फांसी की सजा दी गई थी? तो प्रथम लाहौर षड्यंत्र में जो है वह फांसी की सजा दी गई थी विष्णु पिंगले को। निम्नलिखित व्यक्तियों के विषय में विचार कीजिए। Annie Besant, Lokmanya Tilak, Jawaharlal Nehru, Mohammad Ali Jinnah. उपर्युक्त में से होम रूल आंदोलन में किसने भाग लिया था? तो होम रूल आंदोलन में जो है वह भाग लिया था इन सभी ने, एनी बेसेंट, लोकमान्य तिलक, जवाहरलाल नेहरू और मोहम्मद अली जिन्ना, सभी ने जो है वह होम रूल आंदोलन में भाग लिया था। ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, गवर्नर जनरल की कार्यकारी परिषद के पहले भारतीय सदस्य थे। तो गवर्नर जनरल की कार्यकारी परिषद के जो पहले भारतीय सदस्य थे वह थे सर सत्येंद्र प्रसन्न चिन्ना। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? चित्रकारी व चित्रकार दिए गए हैं। The school of Athens Titian, यही जो है वह सही सुमेलित नहीं है। Last Supper Leonardo da Vinci सही है। Creation of Adam Michelangelo, Laughing Cavalier Frans Hals. तो ऑप्शन वन जो है वह सही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने प्रारब्धवाद के सिद्धांत का समर्थन किया था? प्रारब्धवाद के सिद्धांत का समर्थन जॉन कोल्विन ने किया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी उपनिवेश का प्रथम कॉन्टिनेंटल कांग्रेस में प्रतिनिधित्व नहीं हुआ? जॉर्जिया का जो है वह ये नहीं हुआ था। निम्नलिखित में से कौन एक जैकोबिन था? तो इनमें से जो जैकोबिन था मारा, ऑप्शन वन। नेक्स्ट है, वाणिज्यवाद की मुख्य प्रवृत्तियों को चुनिए। वाणिज्यवाद की मुख्य प्रवृत्तियां थी निर्यात बढ़ाने के प्रयास, बुलियंस के शुद्ध अंतःप्रवाह पर जोर, उच्च सीमा शुल्क दरें, संयुक्त स्कंद कंपनियों का निर्माण, अर्थात ये सभी। ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, औद्योगिक क्रांति में चार्ल्स टाउनसेंड ने किस क्षेत्र में योगदान किया था? तो इनका योगदान था कृषि के क्षेत्र में। किसने इटली की नैतिक और नागरिक श्रेष्ठता नामक पुस्तक लिखी? तो इटली की नैतिक और नागरिक श्रेष्ठता नामक पुस्तक जो है वह लिखी थी जियोबर्टी ने। निम्नलिखित में से कौन सा औद्योगिक क्रांति का लक्षण नहीं है? तो इनमें से जो लक्षण नहीं है वह है बंद अर्थव्यवस्था का उदय। जर्मनी, जर्मन एकीकरण के दौरान सेडान की लड़ाई के बाद संपन्न हुई संधि थी। तो सेडान की लड़ाई के बाद जो संधि संपन्न हुई थी वह थी फ्रैंकफर्ट की संधि। नेक्स्ट है, बर्लिन कांग्रेस अठारह सौ अठहत्तर का एक परिणाम था। तो इसका जो परिणाम था वह था तीन सम्राटों के संघ का विघटन। फ्रांस रूस गठजोड़ जो त्रिराष्ट्र मैत्री संघ का आधार बना किस वर्ष में हुआ था? यह हुआ था अठारह सौ चौरानवे में। हिटलर की विदेश नीति में अंशुलुस क्या था? तो अंशुलुस जो है वह ऑस्ट्रिया को जर्मनी में मिलाने की इच्छा थी। हड़प्पी स्थल जहां से भूकंप जैसी किसी प्राकृतिक आपदा के प्राचीनतम प्रमाण प्राप्त हुए हैं, कालीबंगा से जो है भूकंप के प्राचीनतम प्रमाण प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है, भारत में पूर्व पाषाणकालीन उपकरण सर्वप्रथम कहाँ से प्राप्त हुए हैं? सर्वप्रथम ये पाषाण उपकरण जो है वह प्राप्त हुए हैं पल्लवरम से। एशिया माइनर के बोगजकोई अभिलेख में निम्नांकित वैदिक देवताओं का उल्लेख है। तो एशिया माइनर के बोगजकोई अभिलेख में जो है जिन देवताओं का उल्लेख है वे हैं इंद्र, मित्र, वरुण एवं नासत्य। नेक्स्ट है, राजा सुदास जिसके विषय में ऋग्वेद में वर्णन है कि उसने दासराज्ञ युद्ध में दस राजाओं को पराजित किया, किस जन से संबंधित था? तो राजा सुदास जो है वह संबंधित था त्रित्सु युग से, त्रित्सु जन से। विदेत माधव का अपने पुरोहित गौतम राहुगण के साथ पूर्व दिशा की ओर प्रव्रजन का कथानक निम्नांकित किस में उल्लिखित है? तो यह उल्लिखित है शतपथ ब्राह्मण में। नेक्स्ट है, बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में छठी शताब्दी ईसा पूर्व के कितने महाजनपदों तथा गणराज्यों का उल्लेख मिलता है? सोलह महाजनपद एवं दस गणराज्यों का उल्लेख मिलता है। किस शासक के काल में तीन महान उपदेशकों बुद्ध, महावीर तथा मखली गोसाल ने निर्वाण प्राप्त किया था? अजातशत्रु के काल में जो है वह निर्वाण प्राप्त किया था।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? इसमें संस्थापक दिए गए हैं और यहाँ संप्रदाय दिए गए हैं। तो मखली गोसाल आजीविक संप्रदाय के संस्थापक हैं, ये सही है। संजय बेठलपुत संदेहवादी के, अजित केश कमलिन उच्छेदवादी के, पूर्ण कश्यप अनुवाद, यह जो है वह सही सुमेलित नहीं है, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, निम्नांकित किस स्थल पर स्थित स्तूप अवशेषों से अशोक की प्रस्तर पर उद्वृत प्रतिमा प्राप्त हुई है जिस पर उसका नाम, उनका नाम उत्कीर्ण है? तो यह प्राप्त हुई है कनगनहल्ली से। नेक्स्ट है, निम्नलिखित किस मौर्यकालीन अभिलेख में दुर्भिक्ष काल में सहायता प्रदान किए जाने का विवरण प्राप्त होता है? तो यह जो विवरण है प्राप्त होता है महास्थान अभिलेख से। नेक्स्ट है, गौतमी पुत्र सातकर्णी के हाथों क्षयराज शासक नहपान की पराजय निम्नलिखित में से किस मृदभांड से प्रमाणित होती है? तो जोगलथम्बी मृदभांड से जो है वह प्रमाणित होती है। गुप्तकालीन स्वर्ण सिक्कों का सबसे बड़ा ढेर राजस्थान के किस स्थान से प्राप्त हुआ है? तो यह प्राप्त हुआ है बयाना से। नेक्स्ट है, त्रिपक्षीय संघर्ष जो कि लगभग सौ वर्षों तक चला, उसमें अंततोगत्वा किसे सफलता मिली? तो अंत में जो है सफलता मिली थी प्रतिहार शासकों को। निम्नांकित में से कौन प्रसिद्ध यूनानी दार्शनिक नहीं है? तो इनमें से जो यूनानी दार्शनिक नहीं है वह है यूक्लिड, यूक्लिड, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट है, किस दार्शनिक ने पवित्र रोमन साम्राज्य के बारे में कहा है कि यह न तो पवित्र है, न रोमन है, न साम्राज्य है? यह कथन है वाल्टेयर का। तुर्कों ने पूर्वी रोमन साम्राज्य की राजधानी कुस्तुनतुनिया पर कब अधिकार किया? तो कुस्तुनतुनिया पर जो है तुर्कों का अधिकार हुआ था चौदह सौ तिरपन ईस्वी में। निम्नलिखित में से कौन सी पुनर्जागरण युग की विशेषता नहीं है? सामंतवाद जो है वह पुनर्जागरण की विशेषता नहीं है। धर्म सुधार आंदोलन का मॉर्निंग स्टार किसे कहा जाता है? धर्म सुधार आंदोलन का मॉर्निंग स्टार जॉन वाइक्लिफ को कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ग फ्रांस में गणतंत्रवाद का समर्थक था? तो गणतंत्रवाद का समर्थक जो था वह वर्ग है जैकोबिन, फिरोंदिस्त, माउंटेनिस्ट। उपयुक्त सभी जो हैं वे हैं। स्पेन के अल्सर ने मुझे बर्बाद कर दिया, यह कथन किसका है? यह कथन जो है वह नेपोलियन का है, ऑप्शन टू। आज की वीडियो में बस यहीं तक। आगे के क्वेश्चन जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। धन्यवाद।